अस्सलाम वालेकुम साथियों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में सऊदी अरब की बड़ी और अपडेटेड खबर आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इस वीडियो में गैर मुल्की से रिलेटेड खबर बताने वाला हूँ। सऊदी अरब की human resource and social development ministry की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी करके बताया गया है कि Saudi labour law article 36 के तहत सऊदी अरब के तमाम ऑर्गेनाइजेशन यानी प्राइवेट कंपनियों में जो भी 100 तरह के पोस्ट हैं तो अब से उनका Iqama renewal nahi hoga और उन सभी पोस्ट पे सऊदी नागरिक को रिक्रूटमेंट किया जाएगा। अब सऊदी नागरिक ही काम करेंगे। अब तक उन सभी पोस्ट पे जो गैर मुल्की काम कर रहे थे उनको वहाँ से हटा दिया जाएगा, उनको उसकी नौकरी से हटा दिया जाएगा। वीडियो के आखिर में मैं लिस्ट दे दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। पूरा हंड्रेड लिस्ट है, उस तमाम लोगों का अब से Iqama renewal nahi hoga और उनको नौकरी से हटा दिया जाएगा। उनकी जगह पे सऊदी लोकल जो पीपल है, आदमी है, उनको एक रिक्रूटमेंट किया जाएगा। और अगली खबर Saudi human resource and social development ministry की तरफ से आई है कि मिनिस्ट्री ने अपडेट जारी करके बताया है कि सऊदी अरब के अंदर काम कर रहे 25 कंपनियों को निलंबित कर दिया गया है, यानी कि 25 कंपनियों का लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। लाइसेंस रद्द करने का कारण यह है कि ये ये जो कंपनियां थी गैर कानूनी तरीके से लोगों को हायर करती थी। जिन लोगों पे बैंड लगा हुआ है उन लोगों को कंपनी हायर कर रही थी गैर कानूनी तरीके से। आधिकारिक प्लेटफॉर्म के अलावा कुछ अलग ऐप के जरिए रिक्रूटमेंट मनी को इकट्ठा कर रही थी, जमा कर रही थी गैर कानूनी तरीके से। इन तमाम वजह के लिए इन 25 कंपनियों का लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। सऊदी पुलिस ने पिछले हफ्ते एक हफ्ते के अंदर 14,955 गैर मुल्की लोगों को अरेस्ट किया है, गिरफ्तार किया है। इनमें से सत्ताईस सौ सतासी ऐसे लोग हैं जो Saudi labour law को वायलेट कर रहे थे, Saudi labour law की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, जिसकी वजह से इनको गिरफ्तार किया गया है। और 9080 ऐसे लोग हैं जो रेसिडेंट परमिट की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, Iqama कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, जिसकी वजह से इन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। और तीन हज़ार अट्ठासी ऐसे लोग हैं जो सऊदी की सीमा को लांघ कर गैर कानूनी तरीके से सऊदी अरब के अंदर दाखिल होना चाह रहे थे, उनको पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इन लोगों में से दस हज़ार दो सौ छप्पन लोगों को डिपोर्ट भी कर दिया गया है।
और बाकी जेल में बंद है उनको भी डिपोर्ट कर दिया जाएगा। और बताना चाहूँगा कि इसमें से जो 42 परसेंट लोग हैं ये यमन के लोग हैं, यमनी लोग हैं, और छप्पन परसेंट इथोपियाई लोग हैं और दो परसेंट बाकी दूसरे किसी कंट्री के लोग हैं जिनको सऊदी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। और अगली खबर यूएई से है, जहां पे बताया जा रहा है कि यूएई और ओमान के बीच बस की सेवा 27 फरवरी से शुरू कर दी गई है। ओमान की ट्रांसपोर्ट कंपनी मवासलत ने बयान जारी करके बताया गया कि ये जो बस सेवा शुरू की गई है ओमान से यूएई के बीच, इनमें ब्रांड न्यू बसों को सेवा में लिया गया है। ये जो बस सेवा है शारजा के अल जुबैल बस स्टैंड से सुबह छः बजे और शाम को साढ़े चार बजे बस छूटेंगी। और बस का जो किराया होगा 100 ओमानी रियाल होगा। जो पैसेंजर होंगे अपने साथ 23 किलो लगेज और 7 किलो हैंड बैग ले जा पाएंगे। और उन्होंने बताया है कि तीन साल से कम उम्र के बच्चों का टिकट नहीं लगेगा, तीन साल से ऊपर के बच्चों का टिकट लगेगा।